नियोजित शिक्षकों की सुनवाई रहा दमदार और खुद को हारते देख के के पाठक भी भागे भागे पहुंच गए कोर्ट। नमस्कार और आदाब आप तमाम दर्शक बंधुओं को, मैं हूं एस के चौधरी। साथियों, जिसका इंतजार आप तमाम साथियों का था उसी को आज हम लेकर आपके बीच हाजिर हैं। यानी नियोजित शिक्षकों ने माननीय उच्च न्यायालय पटना में अपनी सुनवाई कुछ इस तरह दमदार कराई कि खुद को हारते देख बिहार के अपर मुख्य सचिव के के पाठक को भी दौरे दौरे कोर्ट में आ जाना पड़ा। इससे पहले कि आज की सुनवाई का हम विस्तार पूर्वक चर्चा करें, आप तमाम बंधु जिन्होंने अभी तक हमारे इस चैनल susatya vachan को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो कृपया सब्सक्राइब कर लेंगे। साथियों, भले ही बिहार के तमाम नियोजित शिक्षक वर्षों से संघर्ष झेलते आए हैं, भले ही उन पर एक से बढ़कर एक नियम ढाहे जा रहे हो, भले ही तमाम शिक्षक एक एक रुपए चंदा करके लड़ाई लड़ते आ रहे हो, भले ही नियोजित शिक्षकों को आज तक आर्थिक रूप से कोई ज़्यादा लाभ नहीं हुआ हो, लेकिन एक चीज़ तो जरूर है कि नियोजित शिक्षकों ने केस में अपने मुकदमे को लड़ना जरूर सीख लिया है, जिसका नतीजा है कि आज 14 मार्च 2024 को तमाम शिक्षकों की ओर से दो दो महान विद्वान अधिवक्ता उपलब्ध थे। हम आपको बता दें कि बिहार शिक्षक एकता मंच की ओर से डी एस नायडू, जो कि केरला के जस्टिस रह चुके हैं और वे सुप्रीम कोर्ट में वर्तमान में अधिवक्ता हैं, वो तमाम शिक्षकों की ओर से आज पटना हाईकोर्ट में जोरदार बहस की। साथ ही साथ उधर साथ ही साथ उधर परिवर्तनकारी शिक्षक संघ बंशीधर ब्रजवासी की ओर से एक वही सुप्रीम कोर्ट के अधिवक्ता जिन्होंने 34,540 कोटि के शिक्षकों को जीत दिलाते हुए बिना परीक्षा नियमित शिक्षक के रूप में नौकरी दिलवाई थी, उनके द्वारा आज की कोर्ट में बहस कराई गई। साथियों, आज की सुनवाई सिर्फ व सिर्फ नियोजित शिक्षकों के ही थे और सुनवाई इतने जोरदार रहे कि मध्यावकाश से पहले से लेकर मध्यावकाश के बाद भी नियोजित शिक्षकों के ढेर सारे पक्ष रखे गए। सबसे पहले डी एस नायडू महोदय, जिन्होंने बिहार के नियोजित शिक्षकों के तमाम समस्याओं को पूर्व से लेकर वर्तमान तक की कोर्ट के सामने प्रस्तुत कर दी और साथ ही साथ इन्होंने ये स्पष्ट कर दिया कि नियोजित शिक्षक बीते 20 वर्षों से संघर्ष झेल रहे हैं और सरकार के गलत नीतियों का परिणाम झेल रहे हैं, जिसका परिणाम है कि आज अपने जीवन के अंत समय में भी तमाम शिक्षक जिनकी सेवा 6 महीने, 1 साल या 2 साल बच गए हैं, अब जिला दर बदर होने के कगार पर है। साथियों, सबसे बड़ी बात आज की सुनवाई की ये रही कि नियोजित शिक्षकों के अधिवक्ता महोदय की ओर से सबसे पहले शिक्षा मित्रों की जो बहाली हुई थी उसके अंतर्गत ये बताया गया, वर्ष 2003-5 के अंतर्गत जो भी शिक्षा मित्रों की बहाली की गई वह नियमित कोटि के रिक्ति के आधार पर की गई थी, यानी इनके लिए कोई अलग से नियोजित का रिक्ति नहीं था। पूर्व के नियमित संवर्ग के जो भी रिक्ति थे उन पर इनकी बहाली की गई है और इसलिए इन तमाम शिक्षकों का उस समय से हक बनता है नियमित संवर्ग में शामिल होना। इसके लिए साथियों, आज डीएस नायडू महोदय ने माननीय सर्वोच्च न्यायालय जिनके द्वारा 10 मई 2019 को आदेश पारित किया गया था और तमाम शिक्षकों के लिए सरकार को यह कहा गया था कि अगर सरकार चाहे तो तमाम शिक्षकों को परीक्षा लेकर उच्च स्तरीय वेतनमान दे सकती है। इन कॉपियों को भी आज के बहस के दौरान जज महोदय के समक्ष पेश कर दिया गया है। यानी सीधे शब्दों में कह दिया जाए तो अब नियोजित शिक्षकों के मामले समान काम समान वेतन की ओर बढ़ गए हैं। ये तो स्वाभाविक है कि शिक्षकों के मुद्दे चले थे बिना शर्त राजकर्मी का दर्जा, परंतु सुनवाई के दौरान ही तमाम नियोजित शिक्षकों जिन्होंने अनुभव प्राप्त कर लिया है, लड़ते लड़ते सरकार का दंश झेलते झेलते अब सरकार को ही धूल चटा रहे हैं। इतना ही नहीं साथियों, आज शिक्षकों की ओर से अधिवक्ता महोदय ने वर्ष 2003 से लेकर वर्ष 2024 तक की जो भी खामियां रही गिन गिन कर जज महोदय के सामने प्रस्तुत कर दिए। इसके अंतर्गत 2003 और 5 में जो बहाली हुई, उसके बाद 2006 और 6 के बाद 2009 में तमाम शिक्षकों के दक्षता परीक्षा का प्रावधान किया गया। साथ ही साथ दो बार फेल दक्षता परीक्षा को हटाने की बात कही गई, फिर भी तमाम शिक्षकों ने दक्षता परीक्षा दी और उसमें सफलता प्राप्त की। उसके बाद तमाम बिहार के अप्रशिक्षित शिक्षकों को इग्नू द्वारा डीपीई का कोर्स कराया गया। जब शिक्षकों ने डीपीई कोर्स पूरा करने के बाद प्रशिक्षित वेतनमान की मांग की, तब उनको कहा गया कि अब छह माह का ब्रिज कोर्स करना होगा। तब तमाम शिक्षकों ने एक बार फिर से छह माह का ब्रिज कोर्स किया। उसके बाद उन्हें प्रशिक्षित घोषित किया गया। उसके बाद साथियों फिर से 2012 के अंतर्गत नई नियमावली आई, जिसके अंतर्गत तमाम शिक्षकों को टेट पास करना अनिवार्य किया गया। इतना ही नहीं साथियों, वर्ष 2009 के अंतर्गत तमाम शिक्षक जिन्होंने मैट्रिक स्तर पर बहाल हुए थे, उनके लिए इंटर करना अनिवार्य लागू किया गया और जो भी शिक्षक तीन वर्षों के अंदर अगर इंटर नहीं करते तो उनको सेवा से मुक्त करने का आदेश पारित किया गया। इतना ही नहीं साथियों, जब तमाम शिक्षकों ने हाई कोर्ट से जीत ली और सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच गए और सुप्रीम कोर्ट की ओर से क्या न्याय निर्णय तमाम शिक्षकों के पक्ष में आए, इन सारे बिंदुओं को आज की सुनवाई में नियोजित शिक्षकों के अधिवक्ता की ओर से विस्तार पूर्वक और स्पष्ट रूप से बता दी गई। साथियों, उधर चौंतीस हजार पाँच सौ चालीस कोटि के अधिवक्ता महोदय जिन्होंने उन कोटियों के शिक्षकों को जीत दिलाई थी, उन्होंने एक बार फिर से कोर्ट के अंदर दहाड़ते हुए कहा कि एक ऐसा प्रावधान था जिसके अंतर्गत माननीय सर्वोच्च न्यायालय की ओर से चौंतीस हजार पाँच सौ चालीस कोटि के शिक्षकों को बिना शर्त, बिना कोई परीक्षा दिए हुए ही राजकर्मी के दर्जे के साथ साथ समान काम समान वेतन का लाभ मिला। तो अब बिहार के तमाम नियोजित शिक्षकों के लिए सक्षमता परीक्षा का आयोजन क्यों किया जा रहा है, ये बिल्कुल ही नियम के विपरीत है।
साथियों, ऐसे दमदार बहस की खबर ज्यों ही अपर मुख्य सचिव के के पाठक के पास पहुंची, दौरे दौरे और भागे भागे उन्हें कोर्ट के अंदर आ जाना पड़ा। उन्हें बहुत चिंता सता रही थी कि आखिर नियोजित शिक्षक क्या कर रहे हैं और कैसे कैसे उन्होंने अधिवक्ता को अपनी ओर से रखे हैं, ये भी उनके लिए देखना जरूरी था। और आज कोर्ट के अंदर प्रवेश के बाद उन्होंने स्पष्ट रूप से देख लिया कि नियोजित शिक्षक वो शिक्षक नहीं है जिन्हें तमाम शिक्षा विभाग के पदाधिकारियों की ओर से मूर्खों की दृष्टिकोण से देखा जाता है। साथियों, ये तो निश्चित है कि आज की सुनवाई तमाम शिक्षकों के लिए बहुत ही दमदार रही है और तमाम शिक्षकों के लिए एक जोश भरते हुए आसान्वित कर दिया है, क्योंकि सरकार की ओर से जो काउंटर एफिडेविट जज महोदय के पास प्रस्तुत किए गए हैं वो दो सौ अंठावन पेज के हैं और उसमें तो स्पष्ट रूप से कह दिया गया है कि नियोजित शिक्षक अगर सक्षमता परीक्षा में सफल नहीं होते हैं तो उन्हें सेवा से नहीं हटाया जाएगा। तो एक जीत तो तमाम नियोजित शिक्षक जीत लिए हैं, अब जीत बाकी रह गए हैं राजकर्मी का दर्जा और साथ-साथ समान काम समान वेतन का मुद्दा। साथियों, उधर शिक्षकों ने एक और चालाकी दिखाई, क्योंकि कोर्ट के अंदर ये दाखिल किया गया था कि धारा 309 परंतु के द्वारा 243 जी को समाप्त कर दिया गया है, यानी नियोजन इकाई को ही समाप्त करने की बात कही गई है। जब काउंटर एफिडेविट बिहार सरकार की ओर से दी गई, जिसमें लिख दिया गया कि असफल होने के बाद भी तमाम शिक्षकों को सेवा से नहीं हटाया जाएगा और वे अपने नियोजन इकाई में बने रहेंगे, तो शिक्षकों ने समझ ली कि आखिर जब ऐसी एफिडेविट दी जा रही है तो हर हाल में नियोजन इकाई समाप्त नहीं हो रहे हैं। तो जोरदार बहस करते हुए इस मुद्दे पर माननीय अधिवक्ता महोदय ने कहा, धारा 309 परंतु के द्वारा अपीलीय प्राधिकार को समाप्त किया जा रहा है। तत्क्षण उन्होंने अपनी चालाकी, अपने बुद्धि विवेक का प्रयोग किया और उन्होंने ये नहीं कहा कि नियोजन इकाई को समाप्त किया जा रहा है, क्योंकि उन्होंने एफिडेविट दे रखी है कि नियोजन इकाई समाप्त नहीं होंगे। तब उन्होंने कहा कि 309 धारा के द्वारा अपीलीय प्राधिकार को समाप्त किया जा रहा है, जो कि बिल्कुल नियम से विपरीत है। तो इसी तरह केस के मुद्दे चलते रहेंगे और इस बार आशा ये जताया जा रहा है, भले ही बिहार के तमाम नियोजित शिक्षकों को कितने भी मुंह की खानी क्यों न पड़ी हो, लेकिन 2024 तमाम शिक्षकों के लिए एक आशा भरी होगी और जीत भरी होगी, इसमें कहीं से कोई दो राय नहीं है। लेकिन साथियों, अंत में हम कह दें कि हमने पिछले वीडियो में भी बताया था कि सरकार भरसक प्रयास करेगी इसे लंबे समय तक खींचने की, और ये हुआ भी वही कि आज भी सिर्फ व सिर्फ शिक्षकों की ओर से ही बहस की गई है, अपने पक्ष रखे गए हैं।
हो सकता है कल भी शिक्षकों के ओर से ही पक्ष रखा जाए, उसके बाद सरकार की ओर से पक्ष रखे जाएंगे। अब कितने दिनों तक चलेंगे ये तो तमाम शिक्षकों पर ये निर्भर करता है कि बिहार के तमाम नियोजित शिक्षक आखिर कितने दिनों तक कोर्ट की लड़ाई में पैसों के बल पर टिक पाते हैं। जरूरत होगी तमाम शिक्षकों को अपने शिक्षक संगठन का भरपूर आर्थिक रूप से सहयोग करने की। तो साथियों, हम कह दें कि शिक्षकों की जीत तो अवश्य होगी, इसे कोई नहीं रोक सकता। और सिर्फ राजकर्मी ही नहीं, saman kam saman vetan का लाभ मिलेगा नियोजित शिक्षकों को, इसमें भी कोई दो राय नहीं। बशर्ते तमाम शिक्षक तन मन और धन से इस लड़ाई में लड़ने को डटे रहे। साथियों, आप हमारे इस वीडियो को लाइक करेंगे और अपने अधिकार और जीत के लिए आप सभी का क्या कहना है आप कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएंगे। हमारे इस वीडियो को तमाम दोस्तों के पास शेयर कर देंगे। हम फिर मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए कहते हैं जय हिंद, जय भारत दोस्तों।